हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Auckland Hearts women versus Wellington Blaze women के बीच जो मैच होने वाला है, इस मैच की वीडियो। ये मान के चलो कि सेमीफाइनल मैच है और स्मॉल लीग के साथ आपको Grand League की टीम देने वाला और बाई की इंपॉर्टेंट पिक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको सिंपली करना क्या है, वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा। जैसे ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then उसको ज्वाइन कर लेना। Grand League me rank 1 की फोटो लगी होगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है आपको उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं कि कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, कौन सी टीम वीक है, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है। जैसे मैं आपको ऑलरेडी पहले बोल चुका हूँ कि सेमीफाइनल एलिमिनेटर मैच है, जो टीम इसमें से जीतेगी वो फाइनल में खेलेगी कैंटरबरी मैजिशियन वुमेन के साथ फाइनल मैच। और दोनों ही अपनी बेस्ट इलेवन के साथ उतरने वाली है और एक अच्छा खासा मैच देखने को मिलने वाला है। दोनों ही स्ट्रॉन्ग टीम है। अगर फिर भी आप बोलोगे तो मैं बोल सकता हूँ सिक्सटी परसेंट चांस यहाँ पे रहेंगे विन करने के वेलिंगटन ब्लेज के और फोर्टी परसेंट रहेंगे ऑकलैंड हर्ट्स के। तो थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग नजर आती है मुझे यहाँ पे वेलिंगटन ब्लेज। अगर यहाँ पे इनके एक प्लेयर है सोफी डिवाइन और वो चल जाती है तो मतलब फिर तो वन साइडेड मैच ही वैसे कर देगी। तो इस पहले आते हैं स्क्वाड पे। तो देखो ऑकलैंड हर्ट्स ने अब जो अपना स्क्वाड अनाउंस किया उसमें देखोगे तो यह है लॉरेन डॉन है, बेला आर्मस्ट्रॉन्ग है, हॉली हिडलस्टन है, फरहान जोन्स है, कैली है, यहाँ पे लैम्ब है, लिली है, यहाँ पे है मैकनील है, मैनफोल्ड है, यहाँ पे कैटी परकिंस है, यहाँ पे है अन्ना पैटरसन है, यहाँ पे जेस प्रसाद है, then यहाँ पे साची सहारी। तो ये इनके कुछ स्क्वाड है। इन्होंने अपना स्क्वाड अनाउंस किया, इनमें से कोई ग्यारह प्लेयर खेलने वाली है और ऑलमोस्ट मान के चलो लास्ट में मैच में प्लेइंग इलेवन रही थी वही आपको इस मैच में भी दिखने वाली है। अगर आप बात करोगे यहाँ पे वेलिंगटन ब्लेज ने अपने क्या स्क्वाड अनाउंस किया हुआ आप देख सकते हो आपके सामने ये लिखा हुआ है यहाँ पे मैडी ग्रीन है, रेबिका बर्न्स है, सोफी डिवाइन है, जेटली है, कैस्पर के यहाँ पे अमेलिया केर है, जेस केयर है, किंग है, मैकफेडन है, मोलोनी है, then यहाँ पे है न्यूटन, प्लीमर एंड माइन का। बाकी बात करें तो यहाँ पे इनमें से कोई ग्यारह प्लेयर खेलने वाली, इन्होंने अपना यह स्क्वाड अनाउंस किया। इनमें जो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ पे खेल रहे हैं, यहाँ पे ग्रीन है, डिवाइन है, कैस्पर वापस आई है जो लास्ट मैच नहीं खेली थी और सिलेक्शन रेट बहुत ज़्यादा कम है और लाइन अप नहीं आती तो हमें एक फ़ायदा मिल सकता है। यहाँ पे कैस्पर खेल खेलेगी। बाकी अमेलिया केर है, जेस केयर, ये चार पांच बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर इनकी टीम से रहने वाली हैं। तो थोड़े दिन, दो तीन दिन पहले भी इनका आपस में मैच हुआ था, दोनों ही टीम का आपस में मैच हुआ था और ये लीग स्टेजेस के मैचेस थे। बात करोगे यहाँ पे ऑकलैंड हर्ट्स ने क्या बैटिंग ऑर्डर खिलाया था, आप अपने आप फटाफट देख सकते हो। यहाँ पे लॉरेन डॉन जो उनकी कैप्टन है और ये ओपन करने आई थी यहाँ पे अन्ना पैटरसन के साथ, जो कि पूरे टूर्नामेंट भी ये दोनों ही ओपन करने आई हैं और बहुत बढ़िया प्लेयर है। बात करें यहाँ पे लॉरेन डॉन की तो देखो लॉरेन डॉन इनके इंटरनेशनल लेवल भी खेल चुके हैं बट इतनी कंसिस्टेंटली से रेगुलर बेसिस पे अपनी जगह नहीं बना पाई है। बट अन्ना पैटरसन की बात करें तो अन्ना पैटरसन भी अगर आप बात करोगे तो इंटरनेशनल लेवल में जब ये खेलने जाती है अपनी इंटरनेशनल टीम के लिए तो इतनी बड़ा नाम नहीं है, क्योंकि ये है वहाँ मेन एज अ बॉलर खेलती है। यहाँ पर डोमेस्टिक में बात करो तो एक मेन ऑलराउंडर के रूप में खेलती है, टॉप ऑर्डर में खेल रही है और इनके टूर्नामेंट में अभी तक सबसे बेस्ट ऑलराउंडर बन के उभरी है यहाँ पे अन्ना पैटरसन और होली हुडलस्टन। तो ये दो ऑलराउंडर को अपनी टीम से किसी भी कॉस्ट में मिस मत करना और दोनों ही इंटरनेशनल लेवल की प्लेयर है और काफ़ी अच्छी प्लेयर है। यहाँ पे ओपन कर रही है, प्लस तीन से चार ओवर डालते हुए नजर आएगी। सेम यहाँ पे चार ओवर प्लस मिडल ऑर्डर बैटिंग करते हुए नजर आएगी यहाँ पे होली हुडलस्टन। बाकी बात करें यहाँ पे अन्ना पैटरसन की बैटिंग थोड़ी अच्छी है, यहाँ पे हुडलस्टन की बॉलिंग ज़्यादा अच्छी है। बाकी बात करोगे यहाँ पे लॉरेन डॉन जो कि पूरे टूर्नामेंट में दो तीन मैचेस में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस की और पचास के आसपास स्कोर, पचास के ऊपर स्कोर करा है। और बाकी बात करें यहाँ पे कैटी पर्किंस, अगर इनकी टीम में अगर बात करोगे सबसे बढ़िया और सबसे कंसिस्टेंट बैट्समैन जो है वो है कैटी पर्किंस, क्योंकि ये आज से नहीं खेल रही है, मैं इसको कम मे बी तीन चार साल से इसको रेगुलरली इंटरनेशनल लेवल पे खेलते हुए देख रहा हूँ और ये ऐसी प्लेयर है दस में से आठ मैच में परफॉर्म करने वाली प्लेयर है, तो बहुत कंसिस्टेंट है और विकेट बहुत मतलब मुश्किल से देती है और काफ़ी अच्छी इनिंग खेलती है। तो इसलिए मैं इसको किसी भी कॉस्ट में मिस नहीं करना चाहता। अदरवाइज़ मुझे अगर क्रेडिट का इशू नहीं आता तो मुझे मिस करना पड़ सकता है, अदरवाइज़ मैं इसे मिस नहीं करूँगा किसी भी कॉस्ट में। बाकी बात करें यहाँ पे Bella Armstrong, okay okay allrounder, क्योंकि देखो इसका कंफर्मेशन नहीं है कि कितने ओवर करी, कभी एक ओवर करती है, कभी दो करती है, कभी तीन करती है, कभी चार करती है, तो इसलिए मैं इसलिए मान इतनी इंपॉर्टेंट बनती नहीं है। बाकी बैटिंग से भी देखोगे तो कोई खास परफॉर्मेंस की नहीं है, ओके ओके परफॉर्मेंस एक आधे मैच में चल जाती है पाँच छः मैचेस में, तो इसलिए मेरे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होने वाली बेला आर्मस्ट्रॉन्ग। बाकी बात करेंगे यहाँ पे लीली है जो सिर्फ ऐसे बैट्समैन खेल रहे हो, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है और मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली नहीं है। बाकी कैली है जो इनकी टीम में बोल सकता हूँ कि one of the best bowler है और काफ़ी कंसिस्टेंट से, से विकेट लेके दे रही है हर मैच में, और एक मैच इस टूर्नामेंट में एक बार चार विकेट ले चुकी है, एक बार तीन विकेट ले चुकी है और विकेट टेकर बॉलर है और एक, एक कैली। तो इसलिए मैं इसको टीम में लेके जाऊंगा अगर मुझे क्रेडिट का इशू नहीं आएगा Dream11 में तब, अदरवाइज़ अगर मुझे क्रेडिट का इशू नहीं आता आ, आता है तो मैं शायद उसको मिस करना पड़ सकता है। बाकी अदरवाइज़ मुझे अगर क्रेडिट का इशू नहीं आएगा तो मैं इसके साथ जाऊँगा। बाकी जस प्रसाद है, ओके ओके अच्छी खासी पिक है और इसने भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस करी है, सेम विकेट टेकर भी रही है और यहाँ पे सेम तीन से चार ओवर आपको ये भी डालते हुए नजर आएगी। तो जस प्रसाद और कैली में बात करें तो कैली ज़्यादा बेटर है, बट बात करें जस प्रसाद भी कम नहीं है, जस प्रसाद ने भी काफ़ी अच्छी बॉलिंग और विकेट लिया इस टूर्नामेंट है। बाकी बात करें लैम्ब विकेट कीपर है जो कि बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है, इसलिए इसको मैं इतना पिक नहीं करने वाला क्योंकि अपोनेंट की जो विकेट कीपर है मैकफेडन, उसका बैटिंग ऑर्डर भी ऊपर है इससे, और बात करोगे तो उसकी बैटिंग ऑलमोस्ट आ ही जाती है कई मैचेस में अगर टॉप ऑर्डर के दो तीन विकेट जल्दी गिर जाते हैं तो। बाकी अगर बात करोगे तो मैकफेडन ज़्यादा बेटर है लैम्ब से। बाकी बात करेंगे मोनी मोली पेनफोल्ड, तो मोली पेनफोल्ड के बारे में बोलूँगा ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको इतनी इंपॉर्टेंस मत देना क्योंकि शायद इसके ओवर भी कंफर्म नहीं है कि ओवर मिलेंगे या नहीं मिलेंगे और बैटिंग बहुत नीचे है। बाकी यहाँ पे शायद तो टीम इसकी जगह किसी और प्लेयर को भी मौका दे सकती है, जैसे यहाँ पे साची सहारी को मौका बन सकता है शायद से। बाकी बात करें यहाँ पे आने वाली है फरहान जोन्स, तीन से चार ओवर डालते हुए नजर आएगी और अभी रिसेंट में I think इसको इंटरनेशनल टीम में भी मौका मिला और ये इंटरनेशनल मैच खेलने वाली है। I think इसका फर्स्ट मैच होने वाला है इंटरनेशनल में फरहान जोनस का, ठीक है।
बाकी बात करें यहाँ पे बॉलिंग में देखोगे तो यहाँ पे कैली मान के चलो कि आपको तीन से चार ओवर डालते नजर आएगी। होडलस्टन के चार ओवर कंसीडर करके चलो, पैटरसन चार ओवर डाल के चलेगी। पेनफोर्ड के कंफर्मेशन नहीं कितने ओवर करेगी, बाकी जोनास तीन से चार करेगी, प्रसाद तीन से चार करेगी। तो ये कुछ इनकी बॉलिंग का ऑर्डर है। बाकी बेला आर्मस्ट्रॉन्ग भी पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेती है बैटिंग के साथ, तो बेला आर्मस्ट्रॉन्ग को भी आप कंसिडर कर सकते हो एज अ बॉलर। बाकी आते हैं यहाँ पे जो दूसरी टीम है वेलिंगटन ब्लेस की क्या बैटिंग ऑर्डर रह सकता है। यहाँ पे सोफी डिवाइन ओपन करने आएगी, जो कि अभी इन्होंने अभी कल आज ही मेरे ख्याल से इन्होंने जो अपना स्क्वाड अनाउंस किया है ऑस्ट्रेलिया वुमेन के लिए इंटरनेशनल लेवल को, उसमें कैप्टन जो बनाया गया वो सोफी डिवाइन को बनाया गया। और सोफी डिवाइन मैं भी बोल सकता हूँ one of the best international में वुमेन में one of the best allrounder है। और ऐसी प्लेयर है कि यार दस में से आठ या नौ मैच में अच्छा परफॉर्म करती करती है बैटिंग बॉलिंग दोनों से। तो सोफी डिवाइन को लेना है, प्लस कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी दोनों में से किसी न किसी को कैप्टनसी मेरे मेजोरिटी चांस हो कैप्टनसी, बाकी अदरवाइज कैप्टन वाइस कैप्टनसी से जरूर जरूर देनी ही देनी है। बाकी मैडी ग्रीन के बारे में बोलो तो मैडी ग्रीन देखो इंटरनेशनल लेवल में ये भी खेलती है, बट ये पार्ट टाइम बॉलर है, कभी कभार एक दो ओवर डाल लेती है, बट रेगुलर बॉलर नहीं है और ठीक ठाक प्लेयर है और ओपन कर रही है और अपनी टीम के कैप्टन भी है, तो अच्छी परफॉर्मेंस करके दे सकती है, इसलिए मैं इसके साथ जाने वाला हूँ यहाँ पे मैडी ग्रीन के साथ। अभी तक टूर्नामेंट भी इसने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करी हुई है। बाकी बात करें यहाँ पे अमेलिया केर के बारे में, तो यहाँ पे डिवाइन के बाद अगर मैं बोलूँ तो सबसे बेस्ट ऑलराउंडर कौन है, वो है अमेलिया केर। देखो अमेलिया केर के नाम में एक ऐसा रिकॉर्ड है, शायद वो रिकॉर्ड कभी टूटेगा नहीं, क्योंकि इसने आयरलैंड वुमेन के अगेंस्ट I think दो साल पहले वनडे मैचेस में दो सौ दो सौ से ऊपर स्कोर किया, प्लस सेम मैच है पाँच विकेट भी ली। तो ऐसा रिकॉर्ड है शायद वो मैन या वुमेन किसी भी फॉर्मेट में मतलब वो किसी भी कोई भी तोड़ नहीं सकता, बहुत मुश्किल है। बाकी केयर को लेने वाला हूँ, चार ओवर डालेगी प्लस मिडल और फर्स्ट डाउन बैटिंग करेगी और मेरे लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगी। डिवाइन के बाद जो उनकी टीम की सबसे बेस्ट ऑलराउंडर है वो है यहाँ पे अमेलिया केर। पर बात करें सोफी डिवाइन, स्टार्टिंग के कई मैचेस से बॉलिंग नहीं कर रही थी, बट लास्ट दो मैचेस से बॉलिंग कर रही है, तो इसलिए मैं इसको कैप्टनसी भी देने वाला हूँ। बाकी बात करें रेबिका बर्न्स, अदरवाइज ये ओपन करने आ रही थी जब तक सोफी डिवाइन नहीं खेल रही थी, जैसे सोफी डिवाइन आई है इसका बैटिंग ऑर्डर नीचे कर दिया गया है, तो इसलिए तब इतनी इंपॉर्टेंट नहीं, अगर ये ओपन करती तो इंपॉर्टेंट रहती। बाकी बात करें न्यूटन, अगर इनके बाद अगर देखोगे यहाँ पे डिवाइन और केयर के बाद अगर कोई अच्छी ऑलराउंडर है तो वो है यहाँ पे ली कैस्पर्क। वो ली कैस्पर्क आज खेलने वाली है, तो यहाँ मान के चलो कि रेबिका बर्न्स की जगह ले कैस्पर्क बैटिंग करने आएगी और फिर इनका बैटिंग ऑर्डर नीचे होता चले जाएगा, तो ध्यान रख के चलना, या तो रेबिका बर्न्स बाहर बैठेगी। तो चांस मुझे जहाँ तक नज़र आते हैं, मुझे लगता है कि रेबिका बर्न्स या फिर किंग में से कोई बाहर बैठ सकती है, तो यहाँ पे चांस देखते हैं कि टीम किसको बाहर बिठाती है। बाकी जो भी बाहर अंदर खेलेगी उसको हम वैसे भी टीम ने लेने वाले नहीं, बट ले कैस्पर्क खेलेगी और ले कैस्पर्क चार ओवर डालेगी और प्लस यहाँ पे इसकी बैटिंग ऑर्डर अमेलिया केर के बाद खेलेगी, ध्यान रख के चलना। और मैं बोल सकता हूँ कि इनकी टीम की सबसे बेस्ट बॉलर है ली कैस्पर्क और बहुत अच्छी बॉलर है, वन विकेट टेकर बॉलर, इसको टीम से मिस नहीं करना। इवन Grand League में आपको उसको वाइस कैप्टन से जरूर देनी है ले कैस्पर्क को। बाकी बात करूँगा इनकी टीम थोड़ी स्ट्रांग भी आती है ली कैस्पर्क के आने से।
बाकी न्यूटन फिर आएगी नीचे, और न्यूटन मैं बोल सकता हूँ डिवाइन केयर और ली कैस्पर के बाद अगर कोई चौथे नंबर पे अच्छी ऑलराउंडर है वो है टी न्यूटन। ये अभी तो इंटरनेशनल नहीं खेलती, बट दो तीन साल पहले देखोगे तो कुछ मैचेस खेला करती थी इंटरनेशनल लेवल पे न्यूटन। तो ओके ओके पिक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टिल आप इसको चाहो तो पिक कर सकते हो न्यूटन को। तो ये आपको दो से तीन या चार ओवर डालते हुए नजर आ सकती है बस, और प्लस बैटिंग भी ओके ओके अच्छी खासी कर लेती है। बाकी बात करें मैकफेडन, अपोनेंट की टीम की जो विकेट कीपर है वो लैम है, और इनकी टीम के मैकफेडन पर मैकफेडन ज़्यादा बेटर है। इसने डोमेस्टिक में बहुत अच्छे स्कोर किया, लैम के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे परफॉर्मेंस दिए मैकफेडन ने। तो यहाँ पे आप मैकफेडन के जा सकते हो अगर क्रेडिट का इशू नहीं आ रहा। बाकी बात करें जेस केयर के बारे में, तो आपको ये है अमेलिया केयर की बड़ी बहन और काफ़ी अच्छी बॉलर है। ये चार ओवर मान के चलो आपको डालते नजर आएगी और ठीक ठाक है इंटरनेशनल लेवल पे। अभी इसने डेब्यू डेब्यू वगैरह करा और कभी टीम से खेलती है कभी बाहर रहती है, तो रेगुलर प्लेयर नहीं है, बाकी अच्छी प्लेयर है। तो चाहो तो चार ओवर डालेगी तो मैं लेने वाला हूँ। प्लीमर ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होने वाली। जेटली ने एक मैच में इस टूर्नामेंट में चार विकेट लिया। बाकी कंफ्यूजन रहेगी टीम किससे ज़्यादा ओवर करवाएगी या जेटली से ज़्यादा करवाती है, यहाँ पे मेनका से ज़्यादा करवाती है, तो वो चीज़ देखने वाली रहेगी। बाकी मान के चलो ये ओवर शेयर भी कर सकते हैं, दो ओवर ये डाल सकती है, दो ओवर ये डाल सकते हैं। बाकी किंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाली। बाकी अगर बॉलिंग में देखोगे तो मैंने जैसे बोला यहाँ पे केयर आपको चार ओवर लाते नजर आएगी। जस केयर डिवाइन ने चार ओवर कंप्लीट करा इसलिए मैं लेने ही वाला हूँ और विकेट भी लिए चार। बाकी मैडी ग्रीन को मैं आ, मैंने जैसे कि बोला कि ओपन करते प्लस पार्ट टाइम बॉलर है, कंफर्मेशन ये बॉलिंग करेगी भी या नहीं करेगी तो वो उसके ऊपर मूड के ऊपर है कि बॉलिंग करती नहीं है, सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करेगा। बाकी मेरे ख्याल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी बॉलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, बट अपनी टीम में लेके चलना है। बाकी मेनका सिंह और जेटली में से किसी को पिक कर सकते हो। बाकी मैं देखूंगा तो जेटली ने काफ़ी कंसिस्टेंटली अच्छी परफॉर्मेंस करी है, तो इसलिए मैं जेटली के साथ जाऊंगा। आप चाहो तो मेनका सिंह के साथ जा सकते हो Grand League में। बाकी न्यूटन के ओवर कम हुए हैं इसलिए मेरी इंपॉर्टेंस नहीं है कि बाकी आज यहाँ पे एक चीज़ देखोगे तो ले कैस्पर आएगी और ले कैस्पर के आने से यहाँ पे डेफिनेटली ये चार डालेगी, ये चार डालेगी, ये चार, तो ये केयर डिवाइन और यहाँ पे ये चार चार ओवर डालने वाले बारह ओवर कंफर्म है। चार ओवर कैस्पर के होंगे, बाकी जो बचे हुए चार ओवर होंगे वो एक आधा ओवर ये कर सकती है, एक आधा ओवर मेनका सिंह कर सकती है, एक आधा न्यूटन और एक आधा जेटली। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अपनी टीम में आप मान के चलो यहाँ पे ये चार, ये चार, ये, ये और ये केयर चार तो और, और ले कैस्पर चार करेगी। बाकी जो बचे हुए चार होंगे ओवर होंगे वो शायद मैडी ग्रीन ओवर करे भी ना, क्योंकि कैस्पर का आएगी तो मैडी ग्रीन शायद बॉलिंग ना करे, तो यहाँ पे एक चांस हटा लो ये। बाकी मेनका सिंह और जेटली और न्यूटन बाकी बचे हुए चार ओवर आपस में शेयर कर सकते हैं। तो एक चीज़ ध्यान में डाल लो, अगर Dream11 में जब टीम बना रहे हो तो आपको डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट क्रेडिट का इशू आने वाला है, तो वो चीज़ माइंड में लेके चलो। आपको एक आधा अच्छा प्लेयर मिस करना पड़ेगा या तो आपको मजबूरी में एक ऐसी बॉलर लेनी पड़ेगी, तो आपको डेफिनेटली जैसे विकेट कीपर भी चेंज करना पड़ता है, तो डेफिनेटली आपको एक क्रेडिट का इशू हाई रहने वाला है Dream11 में। तो इसलिए मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या आप इशू मतलब फेस करके आप क्या क्या टीम क्रिएट कर सकते हो।
तो उस बेसिस पे कुछ टीम क्रिएट करने की कोशिश करते हैं ज़्यादा ताकि हम एक बेसिक और एक अच्छी टीम बना पाए, ठीक है। तो फिलहाल अभी हम जो टीम क्रिएट करते हैं वो आपके सामने डिस्कस कर लेते हैं कौन कौन सी टीम में हम किस प्लेयर को ले सकते हैं। तो अभी हम फिलहाल आते हैं यहाँ पे। तो देखो मैंने ऑलमोस्ट देखो तो मैं अगर चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं ले सकता हूँ मैक फेडन को, बट मुझे मजबूरी में शायद अगर क्रेडिट का इशू आए तो मुझे लैम्प के साथ जाना पड़ सकता है। बट मुझे बताऊँ तो यहाँ पे मैक फेडन ज़्यादा बेटर है, बैटिंग ऑर्डर भी ऊपर है और बैटिंग में देखोगे तो बैट्समैन भी ज़्यादा बेटर है यहाँ पे लैम्प के कंपैरिजन में, तो इसलिए बेटर में रहेगी है। बाकी यहाँ पे डिवाइन को लिया जो चार ओवर के प्लस ओपन करेगी। बाकी यहाँ पे ग्रीन है जो ओपन करेगी प्लस पार्ट टाइम बॉलिंग करेगी। अब इनकी टीम की जो बेस्ट बैट्समैन है ऑकलैंड की वो है परकिंस। अगर आपके पास क्रेट हो तो परकिंस और लॉरेन डॉन में से अगर एक ऑप्शन लेना हो तो मैं डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट बोलूँगा परकिंस के साथ जाओगे कि परकिंस ज़्यादा भरोसेमंद और ज़्यादा बढ़िया प्लेयर है, एक्सपीरियंस प्लेयर है। बाकी फिलहाल मेरे पे क्रेट का इशू आएगा तो मैं यहाँ पे फिलहाल जा रहा हूँ Amelia Kerr, Anna Patterson, Holly Huddleston, जो कि ये सब चार चार ओवर करने वाले हैं और प्लस ये ओपन करने वाली है, मिडिल ऑर्डर में खेलने वाली है, ये फर्स्ट डाउन खेलने वाली है। बाकी ले कैस्पा की वापसी होगी तो ये चार ओवर करेगी प्लस अमेलिया केर के साथ बैटिंग करने आएगी सेकंड डाउन बैटिंग। तो मैंने बैटिंग ऑलराउंडर सेक्शन से चार प्लेयर को मिस करना भी मत किसी भी कॉस्ट में। बाकी डिवाइन को नहीं करना, ग्रीन को नहीं करना, तो ये पाँच छः प्लेयर है जिससे जिनको आपको मिस नहीं करना, एक दो तीन चार पाँच छः, क्योंकि ये सारे हैं। मान के चलो इसको हटा दो तो ये सारे चार चार ओवर मतलब बीस ओवर यहाँ पे, प्लस बैट्समैन सारे ही अच्छी हैं। बाकी क्रेट का इशू तो बना रहेगा, तो यहाँ पे मैंने एक कैली को तो किसी भी कॉस्ट में ले नहीं पाऊंगा, साढ़े नौ क्रेट में अवेलेबल है ना, जेस प्रसाद को ले पा रहा हूँ, तो इसलिए मेरे को जाना पड़ रहा है यहाँ पे जेस केयर। तो चलो मैं अगर क्रेट का इशू ना भी होता तो होता भी तो, तो मैं भी यहाँ पे केयर ना होता तो भी मैं केयर के साथ ही जाता। दूसरा मैं जेटली के साथ जा रहा हूँ क्योंकि साढ़े आठ क्रेट में मुझे जेटली ही मिल पाएगी, या फिर आप जेटली की जगह जोनास के साथ जा सकते हो, क्योंकि मैंने आपको एक चीज़ बताई है कि ऑकलैंड हर्ट्स की तरफ से बॉलिंग आपका चांस मिल सकता है, बट फिर भी अगर देखोगे तो जेटली के एक दो ओवर हो सकते हैं या फिर ओवर कम हो सकते हैं जो कि कैस्पर आ चुके हैं, तो यहाँ पे डेफिनेटली बॉलिंग के चांस कम बन सकते हैं। बट वहीं बात करोगे तो वेलिंगटन का बैटिंग ऑर्डर टॉप ऑर्डर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो इसलिए मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पे ऑकलैंड को ज़्यादा ऑकलैंड के ज़्यादा विकेट गिरने के चांसेस है, तो यहाँ पे आप चाहो तो वेलिंगटन के बॉलर्स को प्रेफर कर सकते हो, ठीक है। तो ये टीम चाहो क्रिएट करते हो। बाकी पेनफोल्ड को अब क्रेट का इशू रहेगा तो यहाँ पे पेनफोल्ड की जगह हम किसको ले सकते हैं, यहाँ पे लीली को लेंगे, हमें यहाँ पे परकिंस को मिस करना पड़ रहा है, तो यहाँ पे बहुत क्रेट का इशू रहने वाला है। तो या तो आप एक बड़ा प्लेयर जैसे कि हॉली हुडलस्टन को या मिस करने का चांस ले सकते हो तो लो, तभी आप एक अच्छी टीम क्रिएट कर पाओगे, क्योंकि तब हमारी एक अच्छी टीम बन सकती है। अदरवाइज शायद मुझे लगता है कि हम एक अच्छी टीम क्रिएट नहीं कर पा सकते Dream11 में, क्योंकि क्रेट का इशू बहुत हाई रहने वाला है। तो यहाँ पे कुछ चेंजेस आपको करने पड़ सकते हैं, तो इन चीज़ों को ध्यान रख के बनाएंगे आगे टीम। अभी मैं रुक जाऊँ सेकंड के लिए। देखो मेरे को क्रेट का इशू बहुत आया और मैंने जो टीम मतलब बैलेंस तो नहीं बोल सकता, मैं क्या बोलूँ उसमें, अब कि विकेट कीपिंग में मुझे चांस लेना पड़ा है मैकफेडन की जगह इसको, यहाँ मुझे लेना पड़ा है परकिंस की जगह लॉरेन डॉन को, दो चेंजेस। बाकी पेनफोल्ड ने ओवर एक आधा या दो ओवर कर सकती है, बाकी शायद चांस बने कि ओवर भी ना करे, तो ये तीसरा रिस्क है। तो बाकी मान के चलो कि ये प्लेयर तो मैंने ले लिए हैं, बाकी इनके साथ थोड़ा रिस्क रहेगा, आप जेटली की जगह चाहो तो ले सकते हो। यहाँ पे क्योंकि मुझे लगता है कि ज़्यादा ओवर यहाँ पे कंपैरिजन में देखोगे तो एफ जोनास करेगी, प्लस अब इसको इंटरनेशनल की टीम में इंक्लूड भी किया गया, तो यहाँ पे आप ये टीम चाहो तो क्रिएट भी कर सकते हो। तो मान के चलो इनके एक दो तीन चार, तो मतलब सोलह ओवर इनके यहाँ से कंफर्म हो गए। आप एक दो तीन मतलब एक दो तीन बारह और यहाँ पे तेरह चौदह ओवर इनके कंफर्म हो गए। तो आप ये बैलेंस टीम आ सकते हो, क्रिएट का बिल्कुल अवेलेबिलिटी नहीं है। बाकी आप मैंने आपको समझा दिया क्रिएट का इशू बना रहेगा। तो मैंने कैप्टनसी दी है यहाँ पे डिवाइन को, वाइस कैप्टनसी दिया केर को। आप चाहो तो यहाँ पे पैटरसन और या फिर हडलस्टन क्या जा सकते हो, बट मेरे लिए दोनों ही बेटर रहेंगे यहाँ पे केर और डिवाइन। तो यहाँ पे मेरी Grand League की टीम वन है, बाकी Grand League की टीम टू दिखाता हूँ आपको। मतलब वो ये पहले स्मॉल लीग की टीम थी जिसमें क्रिकेट का इशू रहेगा, बाकी Grand League की टीम मेरे अकॉर्डिंग ये रह सकती है। मैंने यहाँ पे क्या रिस्क लिया, यहाँ पे मैंने ड्रॉप करा है हॉली हुडलस्टन को, या तो आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो यहाँ पे अन्ना पैटरसन को, क्योंकि कंपैरेटिवली करो अगर अन्ना पैटरसन बैटिंग से फ्लॉप होती तो कई बार मैंने देखा कि बॉलिंग से उसको इतना विकेट नहीं मिल पाते। तो रिस्क लिया, Grand League की टीम है, Grand League में डिफरेंस सोचना पड़ेगा, रिस्क लेना पड़ेगा, तभी आप विन कर सकते हो। यहाँ रिस्क लिया मैंने अन्ना पैटरसन को ड्रॉप करके, माइक फेडन को ले लिया मैंने, यहाँ पे परकिंस को ले लिया, तो मेरे दो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। तीसरा मैंने यहाँ पे इसको ड्रॉप करा है, चौथा मैंने क्या करा यहाँ पे देखोगे तो एफ जोनास को ले लिया, यहाँ पे एम सिंह को ले लिया, बाकी पेनफोल्ड को मुझे क्रिकेट के इस चक्कर में फिर से लेना पड़ रहा है, तो उसको चलो मान के चलो क्रिकेट के चक्कर में से लेना पड़ ही रहा है। तो बाकी कैप्टनसी मैंने दी है यहाँ पे, अगर मान के चलो अमेलिया केर को वाइस कैप्टनसी दी है इसको, तो ये मेरी Grand League की टीम रहेगी। बाकी अब आते हैं बाई की पिक्स के ऊपर। अब देखो बाई की पिक है वो थोड़ी हाई भी हो सकती है, बट अमेलिया केर मुझे लगता है छप्पन पॉइंट क्रिएट कर सकती है, क्लियर कर सकती है और चार ओवर कंफर्म करेगी, एटलीस्ट दो विकेट भी लेती है, तो चालीस पॉइंट आती है और फर्स्ट डाउन बैटिंग करने आ रही बीस तीस रन मारती है, एक आधा कैच करती है, तो प्रॉफिट दे सकती है। बाकी सोफी डिवाइन का थोड़ा ज़्यादा रहेगा, बट ऐसी प्लेयर है सोफी डिवाइन कि दस में से आठ मैच में अच्छा परफॉर्म करती है और अभी चार ओवर कर भी रही है, बॉलिंग भी कर रही है, स्टार्टिंग के मैचेस से बॉलिंग नहीं कर रही थी, बट अब बॉलिंग करे तो मुझे लगता है कि चौहत्तर पॉइंट पे अगर चाहो तो दे सकती है डिवाइन, बट एक क्रिकेटर है और Cricket में कभी कुछ भी पॉसिबिलिटी हो जाती है, तो यहाँ पे डिवाइन को आप चाहो तो पिक कर सकते हो क्योंकि सारी जनता उसके साथ जा भी सकती है, क्योंकि बहुत बड़ा नाम है सोफी डिवाइन का, चार ओवर डालेगी, प्लस ऐसी प्लेयर है, अगर हल्का सा बैट सेट हो गया तो सेंचुरी वगैरह उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है चालीस पचास बॉलों में। वहीं बात करें अगर थोड़ा लेस में बात करें तो लेस में हम इन दोनों को ट्राई करते हैं, बट मैंने जैसे कि बोले ऑकलैंड हर्ट्स की वुमेन इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है कंपेयरिंग में करोगे तो यहाँ पे वेलिंगटन ब्लेज की, बट स्टिल बोलोगे तो हॉली डस्टन काफ़ी कंसिस्टेंट रही है टूर्नामेंट में, तो थोड़ा कम चाहे तो बाय कर सकते हो आप हॉली डस्टन को, बाकी इन दोनों को मीडियम कर सकते हो। आपको रैंकिंग दे दूँ एक बार मैं, रैंकिंग में नंबर वन पे मैं रखूँगा एमेलिया केर को, नंबर टू पे रखूँगा मैं डिवाइन को, नंबर थ्री पे इसको रखूँगा और नंबर फोर पे इसको रखूँगा। तो मेरी रैंकिंग में आप ये कर सकते हो, थोड़े ज़्यादा इसको बाई कर सकते हो, उससे थोड़ा कम इसको कर सकते हो, फिर उससे थोड़ा कम इसको कर सकते हो, या इसको हटाई दो। तो आप ये कुछ मतलब कंपेरिजन बाई करते हो, चौथे नंबर पर आप अन्ना पैटरसन को भी रख सकते हो। तो I think मैंने सारे पॉइंट्स कवर कर दिए, हर चीज़ कवर करने की कोशिश करी। तो वीडियो समझ, वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबाना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए। जब भी वीडियो अपलोड करूँ दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करना।
कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछो मैं रिप्लाई करूंगा, जब भी रीड करूंगा। टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना आपको वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना। Grand League में रैंक वन की फोटो लगी होगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो आपको लिंक दिया आपको उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।